हेलो my YouTube friends, आज के इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं top five causes of heart attack in younger generation. Younger population में heart attack बहुत ज़्यादा कॉमन हो गया है, दिन ब दिन इसके केसेस बढ़ते ही जा रहे हैं। आप सभी जानते हैं कि बहुत से सेलिब्रिटीज़ जो कि हेल्दी रहने की कोशिश करते हैं, फिट रहने की कोशिश करते हैं, उनको भी heart attack हो जा रहा है और यंगर पॉपुलेशन में दिन ब दिन ये बढ़ता ही जा रहा है। आज से कुछ सालों पहले ऐसी सिचुएशन नहीं थी। डायबिटीज़ हो गया, ब्लड प्रेशर हो गया, हार्ट की प्रॉब्लम हो गई, किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम हो गई या लिवर डिजीजेज हो गई या कैंसर की प्रॉब्लम हो गई, ये ज़्यादातर ओल्डर पॉपुलेशन में ही पाया जाता था और 50 plus 60 plus age group में ये चीज़ें ज़्यादा कॉमन थी। बट आज के टाइम में सिचुएशन काफ़ी ख़राब हो चुकी है। दिन ब दिन यंगर जनरेशन में इस तरह की सारी डिजीजेज जो हैं वो कॉमन हो गई हैं। Even type two diabetes mellitus जो कि 50 plus 60 plus age group में देखा जाता था, अब वो इवन ट्वेंटीज़ और थर्टीज़ में भी देखा जाने लगा है। उसी तरह से heart attack और ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम भी यंगर जनरेशन में बहुत ही ज़्यादा कॉमन हो गई है। तो इसके जो टॉप फाइव सबसे इंपॉर्टेंट कॉजेज हैं उसको हम आज डिस्कस करेंगे। तो इस video में आप लास्ट तक बने रहिएगा ताकि हम एक एक कॉजेज को अच्छे से डिस्कस कर सकें। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह के authentic medical information and videos आप तक पहुंचते रहें। और ये video खत्म होने तक आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि यंगर जनरेशन में heart attack के टॉप फाइव कॉजेज क्या क्या हैं और तभी आप इससे बच सकते हैं। तो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट कॉज है अनहेल्दी ईटिंग हैबिट्स। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आजकल के जो बच्चे हैं और जो यंगर जनरेशन है वो प्रोसेस्ड फूड की तरफ बहुत ज़्यादा भाग रही है। उनको processed food, packed food items बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। इवन जो बच्चे हैं वो बहुत ज़्यादा चिप्स है, नमकीन है, बिस्किट्स हैं, इस टाइप की चीज़ें जो है वो ज़्यादा पसंद करते हैं। और पैक्ड फूड आइटम्स जो हैं, जो बाहर की चीज़ें हैं, उनको बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं। और इवन कोल्ड ड्रिंक जिसके अंदर शुगर का कंटेंट बहुत ज़्यादा हाई होता है, ये सारी चीज़ें जो है बहुत ज़्यादा पसंद होती हैं। और आप सभी जानते होंगे, आप सभी के घर में बच्चे हैं और ये सभी बच्चे जो हैं इसी तरह की चीज़ों पर ही पल रहे हैं। वो मेन जो खाना जो घर के अंदर बनता है, जो हेल्दी फूड होता है, उसको छोड़कर वो चिप्स है, चॉकलेट है, नमकीन है, इन सारी चीज़ों पर ही वो पल बढ़ रहे हैं। तो ये आने वाली जनरेशन के लिए बहुत ही खतरनाक बात है। जैसे कि वो बड़े होते जाएंगे, उनके अंदर टॉक्सिक सब्सटेंसेस जो हैं वो एक्यूमुलेट होते जाएंगे और आने वाले टाइम में ये एक खतरनाक रूप ले सकते हैं। और सबसे ज़्यादा जो सबसे पहला इंपैक्ट पड़ता है वो बच्चों के हार्ट पर ही पड़ेगा। और यंगर जनरेशन जो है वो पिज्ज़ा है, पेटीज है, बर्गर है, बाहर का जो प्रोडक्ट्स है, समोसे हैं, प्रोसेस्ड फूड है, जो जंक फूड है, उस पर बहुत ज़्यादा डिपेंड हो रही है। तो आने वाले टाइम में आज से पाँच साल बाद, दस साल बाद अगर वो इसी तरह की हैबिट्स पर टिके रहेंगे तो उनका जो बॉडी में जो कोलेस्ट्रॉल लेवल है वो दिन ब दिन बढ़ता जाएगा, ट्राइग्लिसराइड्स के लेवल्स हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जाएंगे, जो गुड कोलेस्ट्रॉल है जिसको हम एचडीएल कहते हैं वो कम होता जाएगा, जो हार्ट को प्रोटेक्ट करता है वो कम होता जाएगा, और जो एलडीएल कोलेस्ट्रॉल है, जो बैड कोलेस्ट्रॉल है, जो गंदा कोलेस्ट्रॉल है, उसका लेवल बॉडी में बढ़ता ही चला जाएगा। और धीरे धीरे करके उनकी जो आर्टरीज हैं, हार्ट की जो नसें हैं, उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल जमा हो जाएगा, प्लेक जमा हो जाएगा, ब्लॉकेज की सिचुएशन पैदा हो जाएगी और अचानक से उनको किसी भी दिन heart attack आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको कट करना है, आपको ओबिसिटी है उसको कम करना है, हेल्दी lifestyle अपनानी है, जंक फूड है, प्रोसेस्ड फूड है, जो कोल्ड ड्रिंक्स हैं, जो शुगरी कंटेंट वाली चीज़ें हैं, उसको आपको बिल्कुल ही अवॉइड करनी है, तभी आप एक हेल्दी lifestyle अपना पाएंगे। नंबर टू, जो दूसरा इंपॉर्टेंट कॉज वो है स्ट्रेस और मेंटल हेल्थ।
आजकल की जो यंगर जनरेशन है, आप सभी जानते हैं, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है, एक्स्ट्रा प्रेशर उसके ऊपर पड़ चुका है, चाहे वो पढ़ाई से रिलेटेड प्रेशर हो, चाहे वो सोशल प्रेशर हो, पीयर प्रेशर हो, आपस में कॉम्पिटिशन का प्रेशर हो, या पढ़ाई से या स्टडी से रिलेटेड का प्रेशर हो सकता है, कॉम्पिटिशन निकालने का प्रेशर हो सकता है, या कोई फैमिली प्रॉब्लम हो सकती है, कोई सोशल इशू हो सकता है, सोशल एक्सपेक्टेशंस को मीट करना होता है। तो ये सारी प्रॉब्लम क्या होती है कि हमारे बॉडी में जो है टीनेजर्स के यंगर जनरेशन के ऊपर स्ट्रेस की लेवल पैदा करती हैं और जब उनकी बॉडी में स्ट्रेस पैदा होगा तो एक हार्मोन होता है जिसको हम कॉर्टिसोल हार्मोन कहते हैं, उसका लेवल हमारी बॉडी में दिन ब दिन बढ़ता जाता है। कॉर्टिसोल हार्मोन का लेवल जब बॉडी में बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो यंगर जनरेशन में डायबिटीज जैसी बीमारियां प्रेसिपिटेट हो सकती हैं, उनका ब्लड प्रेशर जो है वो लगातार कॉन्स्टेंटली बढ़ा रहने लगेगा, उससे जो आर्टरी की जो एंडोथेलियल लाइनिंग में डैमेज जो है वो बढ़ जाएगा और कॉर्टिसोल हार्मोन जो है वो डायरेक्टली और indirectly through various biochemical reactions हमारी बॉडी में स्ट्रेस की सिचुएशन पैदा करता है, हमारे हार्ट पे उसका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, हमारे हार्ट पे भी वो स्ट्रेस वाली सिचुएशन पैदा करता है और आर्टरीज में वो प्लेक जमा करवा सकता है, हमारे हार्ट की जो नसें हैं उसमें ब्लॉकेज पैदा कर सकता है। तो कॉर्टिसोल लेवल को हमारे बॉडी में कम करना है, हमें स्ट्रेस नहीं लेना है और सोशल जो प्रेशर है, जो पीयर प्रेशर है, उसको हमें कम करने की कोशिश करनी चाहिए। हमारे पेरेंट्स को इस चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए ताकि बच्चों पे एक्स्ट्रा प्रेशर ना आए। जो यंगर जनरेशन है जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा काम का प्रेशर है या सोशल एक्सपेक्टेशंस को मीट करने का प्रेशर है वो कम रहे। नंबर थ्री और बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉज है substance abuse. अब इसके अंदर किसी भी तरह का एडिक्शन भी हो सकता है, स्मोकिंग हो सकता है, अल्कोहल हो सकता है, टोबैको च्यूइंग हो सकती है या किसी भी तरह के ड्रग्स हो सकते हैं। इन सारी चीज़ों का जो इम्पैक्ट है वो हार्ट पे बहुत ही खतरनाक होता है। ये सारे जो ड्रग्स हैं, सारी जो स्मोकिंग की हैबिट्स हैं, अल्कोहल हैं, ये हमारे हार्ट पे स्ट्रेस पैदा करती हैं, कॉर्टिसोल लेवल को बढ़ाती हैं, बॉडी में ब्लड प्रेशर बढ़ाती हैं और साथ ही साथ हमारे जो हार्ट में जो वेसल्स हैं उसके अंदर ब्लॉकेज पैदा करती हैं, उसमें डैमेज करती हैं, जिससे हमारे ब्लॉकेज के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और वेरियस स्टडीज से हमें डायरेक्टली पता चलता है कि स्मोकिंग का जो हार्ट के ऊपर इंपैक्ट है बहुत ही खतरनाक है। स्मोकिंग के थ्रू हमारे ब्लड में टॉक्सिक सब्सटेंसेज एक्यूमुलेट हो जाते हैं और वो जाके आर्टरीज में डैमेज करते हैं और आर्टरीज में प्लेक जमा करवाते हैं, ब्लॉकेज की सिचुएशन पैदा करते हैं। तो इन सारे एडिक्शन से, सारे ड्रग्स से, स्मोकिंग से, टोबैको, अल्कोहल, इन सारी चीज़ों से आपको दूर रहना है। चौथा बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉज है पुअर स्लीपिंग हैबिट्स। अब स्लीपिंग हैबिट्स में दो कंडीशन हो सकती है, या तो जो स्लीपिंग के आवर्स हैं, जो ड्यूरेशन है, उसमें कहीं ना कहीं गड़बड़ी है, और दूसरी है स्लीप की क्वालिटी। स्लीप की क्वालिटी अगर अच्छी नहीं है तो भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो यंग जनरेशन के लिए, यंगर पीपल के लिए जो आइडियल ड्यूरेशन है स्लीप का वो सिक्स टू एट आवर्स होना ही चाहिए। अगर इससे कम है तो भी प्रॉब्लम हो सकती है, अगर आठ घंटे से ज़्यादा है, दस घंटे बारह घंटे सोते हैं तो उसमें भी प्रॉब्लम हो सकती है। दोनों सिचुएशन में बॉडी में स्ट्रेस की सिचुएशन पैदा हो सकती है और कम सोने की वजह से हमारी बॉडी में कॉर्टिसोल लेवल है वो बढ़ता जाएगा, जो स्लीप साइकिल है वो गड़बड़ हो जाएगी। और दूसरा इंपॉर्टेंट कॉज है स्लीप की क्वालिटी मेंटेन ना होना। अगर हमारी स्लीप की क्वालिटी अच्छी नहीं है, इवन दो हम सिक्स आवर्स या एट आवर्स ही सो रहे हैं, बट हमारी स्लीप की जो क्वालिटी है वो अच्छी नहीं है, रेम और नॉन रेम स्लीप का जो बैलेंस है जो आइडियली होना चाहिए वो गड़बड़ है, डीप स्लीप में हम नहीं जा पाते हैं, बार बार हमारी नींद टूटती है, तो भी हमारी हार्ट पे उसका बहुत ही खतरनाक इंपैक्ट पड़ता है, हमारी जो ब्लड वेसल्स हैं उस पर इसका इंपैक्ट पड़ता है, हमारी ओवरऑल हेल्थ पे उसका इंपैक्ट पड़ता है और हमारे हार्ट पे स्ट्रेस की सिचुएशन पैदा होती है और आर्टरीज में ब्लॉकेज वाली सिचुएशन पैदा हो सकती है।
अब जो क्वालिटी है उसको इंप्रूव करने के लिए हमें रेगुलर एक्सरसाइज भी करनी चाहिए। मोबाइल फ़ोन्स को बहुत ज़्यादा नहीं देखना चाहिए सोते टाइम, सोने से जस्ट पहले हमें मोबाइल अवॉइड करना चाहिए। स्क्रीन टाइम हमें ऑलरेडी कम कर देना चाहिए, because phone के एडिक्शन से भी बहुत लोगों की जो नींद है वो डिस्टर्ब हो जाती है, स्लीप साइकिल डिस्टर्ब हो जाती है। तो इस चीज़ को भी आपको ध्यान देना है ताकि आपकी स्लीपिंग हैबिट्स जो है वो इंप्रूव हो सके, आपका जो हार्ट है वो बेहतर काम कर सके। और सबसे लास्ट में जो पांचवी इंपॉर्टेंट कॉज है वो है क्रोनिक इन्फ्लेमेशन। क्रोनिक इन्फ्लेमेशन हमारी बॉडी में किसी भी वजह से पैदा हो सकती है। इसके पीछे जेनेटिक कॉजेज भी हो सकते हैं, एनवायरमेंटल कॉजेज भी हो सकते हैं, कुछ बीमारियां होती हैं, कुछ ऑटोइम्यून प्रोसेस हो सकती है, इन्फेक्शन हो सकता है, किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो सकती है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारी जो लाइफस्टाइल है वो दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है। हमने एक्सरसाइज करना छोड़ दिया है, हमने सेडेंट्री लाइफस्टाइल अपना ली है। जंक फूड और प्रोसेस्ड फूड खाने की वजह से हमारी बॉडी में जो क्रोनिक इन्फ्लेमेशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, उससे तरह तरह की बीमारियां पैदा होती हैं और बहुत सी ऐसी क्रोनिक इन्फ्लेमेटरी डिजीजेज हैं जिनका डायरेक्ट कनेक्शन हमारी डाइट से होता है। तो जब क्रोनिक इन्फ्लेमेशन हमारी बॉडी में बढ़ेगी किसी भी बीमारी की वजह से, चाहे जेनेटिक फैक्टर की वजह से, चाहे एनवायरमेंटल फैक्टर्स की वजह से, या कुछ बीमारियों की वजह से जैसे कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस है, एसएलई है, एमाइलोइडोसिस है और भी कई तरह की बीमारियां हैं, तो उससे क्या है कि जो क्रोनिक इन्फ्लेमेशन होती है उससे जो कुछ बायो प्रोडक्ट्स हमारी बॉडी में इकट्ठा होते हैं, कुछ टॉक्सिक सब्सटेंसेस इकट्ठा होते हैं, वो जाके हमारी आर्टरी में जो है ब्लॉकेज पैदा करते हैं, हमारे हार्ट पे स्ट्रेस डालते हैं और वहां पे वो कोलेस्ट्रॉल जमा करते हैं, जिससे हमारे दिल की जो नसें हैं उसमें ब्लॉकेज पैदा हो जाती है और हार्ट अटैक के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो जैसा कि मैंने इस video में डिस्कस किया, ये टॉप फाइव कॉजेज हैं हार्ट अटैक होने के यंगर जनरेशन में। तो आप सभी को कोशिश करनी चाहिए कि आप इन पांच चीज़ों का ध्यान रखें, इन पांच चीज़ों से बचें। जो भी कमियां हैं हमारी डाइट में, हमारी एक्सरसाइज में, हमारी लाइफस्टाइल में, उसको सही करें। आपको हार्ट अटैक से बचने के लिए किसी भी तरह की दवाइयों की जरूरत नहीं है, किसी भी तरह के स्पेशल प्रोडक्ट्स की जरूरत नहीं है, बस आपको इस top five most important causes को अवॉइड करना है, इन पांच चीज़ों से आपको बचना है, इसका ध्यान देना है, तभी आप एक हेल्दी लाइफस्टाइल गुजार पाएंगे, अपने हार्ट को हेल्दी रख पाएंगे। तो अगर ये video आपको अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो इस video को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस तरह के ऑथेंटिक मेडिकल वीडियोस के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए।